Dear students, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, बच्चों, ये Class 2 का English book है, Chapter 4, और इस Chapter का नाम दियावा है, Is, M, R, मतलब इस तरह का word जो है, M, Is, M, R, इसको helping verb बोला जाता है, तो इस तरह का word किस तरह के sentence में उपयोग होता है, तो story को इसी तरह से बना गया है, कि ये सारे word जो ह फिल्ड में मैदान में बहुत सारे बच्चे है, देर आर प्लाइंग फुटबोल, वे सभी फुटबोल खेल रहे हैं, 4 अनूज, प्यूस, अभिनव, और मनिस, उनमें से 4 हैं, अनूज, प्यूस, अभिनव, और मनिस, 4 बच्चे का नाम दियावा यहां पे, वे फुटबोल के बहुत ही अच्छे खिराड़े हैं, यह प्राक्टिस डेली, वे रोजाना अभ्यास करते हैं, अनूज, अपने क्लास में फर्स्ट है, उसका रोल नंबर फर्स्ट है, पढ़ने में तेज हैं, They are very gentle, वे सभी बहुत ही नेक हैं, they are very disciplined, वे बहुत ही अनुसासन प्रिये हैं, अनुसासित हैं Once I asked Puse, How old are you? एक बार मैंने Puse से पुछा, कि तुम कितने साल के हो? तुछ ने क्या जवाब दिया? He said, I am 12 years old, मैं 12 साल का हूँ यहाँ पे देख रहे हैं, यह चारो बच्चे का नाम दिया हुआ है, यहाँ पे है, यह एक, दो, तीन, चार, इस तरह से दिया हुआ है, और इसकी निची क्या दिया हुआ है? अनूज is wearing a white shirt यहां पे जो बच्चा white shirt पहना हुआ है उसका नाम अनूज है अनूज ने white shirt पहना हुआ प्यूस इज वेरिंग ए ग्रीन सट और प्यूस ने हरे रंग का सट पैना है यहाँ पे यह लड़का जो है यह हरे रंग का सट पैना है अभिनाव इज वेरिंग ए रेड सट और मनिस इज वेरिंग ए तो अभिनाव जो है वो लाल कलर का सट पैना है यह है और मनीश, मनीश जो है वो किस कलर का है? पिंक कलर का है यहाँ पे नीचे दिया है यहाँ पे है पिंक सट मनीश पिंक सट गुलाबी कलर का सट पहना हुआ है When they were to start playing Just then an old man arrived जब उन लोगोंने खेलना प्रारंब किया था शुरू किया था उसी समय एक बिर्द बेक्ती वहाँ पे पहुच जाता है He asked Anuj his name वह Anuj का नाम उससे पुछता है Anuj said to him I am Anuj, मैं Anuj हूँ Further he said और फिर उसने आगे कहा We are playing football daily हम लोग football रोज खेल रहे हैं We are footballers हम लोग football खेलने वाले खेला रहे हैं The old man asked the other boys their names और उस बिर्द बेक्ती ने दूसरे बच्चों को भी उसका नाम पूछा Puse said I am Puse Puse ने बतला है कि मैं Puse हूँ Avinow said Avinow ने क्या कहा Avinow ने कहा I am Avinow मैं Avinow हूँ Manis ने कहा Manis said I am Manis मैं Manis हूँ They all said We are fast friends और सभी ने एक साथ कहा हम लोग सचे दोस्त है After that The old man gave his introduction और इसके बाद उस बिर्द बेक्ती ने अपना परिचे उन लोगों को दिया I am a teacher मैं एक सिच्छक हूँ My name is Kanta Prasad मेरा नाम कामता परसाद है Boys started to play और बच्चे लड़के जो है खेलना शुरू कर दिये तो यहां पर यह चप्टर समाप्त हो गया है तो इसमें क्या questions दिया हुआ है आए देखते हैं हम लोग यहां पर दिया हुआ है इस चप्टर का new words इसमें कुछ new words आये हुए है जिसका meaning भी साथ में दिया हुआ है English में ही दिया हुआ है नाम लिखना जैसे कि रेड कलर हो गया रेड हो गया रेड लिख लेना है और यहां पर ग्रीन लिख लेना है यहां ब्लैक यहां वाइट हो गया एलो और यहां पर यह पिंक हो गया इस तरह से उसके बाद question number two say allowed इसको जो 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 से बोल कर पढ़ना प्राक्टिस वेरिंग शर्ट फुट्बॉलर्स फर्दर फ्रेंड्स इस तरह से इसको उचारन करना है और नेक्स्ट में दिया हुआ है question number three यहां पर दिया हुआ है max sentences from the flowing words यह जो words दिया हुआ है इससे sentence आप लोगों को बनाना तो इसका sentence में आप लोगों को बना कर दे दूँगा जैसे कि यहां पर picture तो look at the picture इस तरह से boys boys are playing football या फिर boys are playing इतना भी लिख सकते हैं छोटे छोटा इसमें sentence आप बना सकते हैं तो इसका जो भी suitable sentence बनेगा मैं आपको screen पर दे दूँगा आप वहां से देखकर लिख सकते हैं उसके बाद यहां question number four fill in the blanks with the given word given below यहां पर जो words दिया हुआ है इसको choose करते वे इसको भरना है यहां पर क्या हो जागा first में यह number में there are many days in the field तो many boys हो जाएगा यह boys यहां पर आ जाएगा the boys are in the field इसमें two number में field हो जाएगा उसके बाद c number में they are best friends they are fast friends fast यहां पर fast का मतलब सच्चा हो जाएगा वे सच्चे मित्र थे उसके बाद अनूज is a good तो यहां पर क्या हो जाएगा फूटबोलर हो जाएगा good footballer और they are very gentle they are very gentle तो यहां इस तरह से complete हो जाएगा और इसमें question number five यहां पर भरने के लिए दिया गिया है लेकिन इसमें grammatically दिया हुआ है यह grammar से दिया हुआ है तो फिल अप the correct helping verb यह सब भर्भ है helping verb है taking out of the bracket helping verb और man verb क्या होता है इसको आप जब grammar पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा तो यहां पर फिलाल यह दिया हुआ है उसी तरह का तो दे के साथ आर लगता है दे आर playing football तो यह आई के साथ एम लगता है तो एम यहां पर आ जागा और आई के साथ फिर एम लगता है तो यहां भी एम आ जागा और वी के साथ आर लगता है तो आर फिर यहां पर यहां पर जो man question है वो आ गिया है तो इसको हम लोगों को solve करना है first में क्या दिया हुआ है where are the boys लड़के कहा है तो इसका answer क्या हो जागा the boys are in the field तो आपको answer जो है screen पे लिखावा आ जागा उसके बाद b number what are the boys doing लड़के क्या कर रहे हैं तो the boys are playing football तो लड़के जो है वो football खेल रहे हैं c number में who stands first in his class अपने class में कौन first आता है तो इसका answer हो जागा अनूज अनूज सिर्फ लिख सकते हैं उसका नाम लिखने से भी पुरा answer हो जागा उसके बाद d who are good friends कौन अच्छे दोस्त हैं तो इसमें एक बार आपको पूरा नाम देना होगा चारों को चार बच्चे हैं वहाँ पे अनूज, प्यूस, अभिनाओ एंड मनिस और good friends उसके बाद जो है आप आगे में नाम के जगा पे दे लिख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे इन नमर में दिया हो है उस बृद्वेक्ती का नाम क्या था उस बृद्वेक्ती का नाम था कामता परसाद तो इसका answer सिर्फ कामता परसाद लिखना है तो यहाँ पर यह chapter पुरी तरह complete हो गया है और यह class 2 का English book का question answer है तो इसमें ज्यादा chapter नहीं हुआ है आप हमारे साथ बने रहे हैं अगर आपका comment मिलता है मुझे तो फिर आप लोगों को मैं next chapter और उसके और next chapter देता जाओंगा और जल्द ही इस book को मैं समाप्त करने का प्रियास करूंगा तो अगले chapter के लिए हम लोग next video के चलेंगे